अगर आपके पास ऑलरेडी बेबी गर्ल है एंड हर किसी को होता है कि हमारी फैमिली कंप्लीट हो जाए, एक लड़का हो जाए, एक लड़की हो जाए, तो इसमें कोई भी गलत नहीं है अगर आप ऐसा चाह रही हैं तो। क्योंकि मेरे पास भी एक लड़का है और मुझे भी इस बार इच्छा है कि मुझे बेबी गर्ल हो। तो ऑब्वियसली जिनके पास ऑलरेडी बेबी गर्ल्स होती हैं तो उनके मन में इच्छा जागती है कि इस बार अगर लड़का हो जाए तो उनकी फैमिली कंप्लीट हो जाएगी। और कई जगहों पे तो ऐसा माना जाता है कि अगर आपको लड़की होगी तो सेकंड चांस ही इसीलिए दिलवाते हैं कि इस बार इसको लड़का हो जाए तो बस फिर वहीं पे बेबीज स्टॉप हो जाएंगे, आपकी फैमिली, आपका परिवार जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए इस मेथड को हम समझेंगे आज कि आप किस तरह से और किन दिनों में बेबी बॉय को कंसीव कर सकते हैं, कब आपको रिलेशन बनाना है कि आपको चांसेस बने baby boy conceive होने के। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, यहाँ तक तो हम सबको पता है कि औरत के अंदर सिर्फ एक्स क्रोमोसोम होता है एंड मैन के अंदर एक्स और वाई दोनों होते हैं। जब एक्स एक्स मिलेगा तो गर्ल पैदा होगी एंड जब एक्स वाई मिलता है तो बॉय पैदा होता है। ठीक है, तो इसमें लेडी का कहीं पे भी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता है कि लड़का या लड़की में कोई इनका कोई लेना देना होता है। सो ये सारा डिपेंड करता है मेल के ऊपर। लेकिन इसमें मेल पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट वो भी जिम्मेदार नहीं होता है, क्योंकि ये आपको मैं बता देती हूँ कि जो मेल के स्पर्म होते हैं उसके अंदर फिफ्टी परसेंट गर्ल के स्पर्म होते हैं और फिफ्टी परसेंट बॉय के होते हैं। ठीक है, तो अब ये डिपेंड करता है कि जिस टाइम पे आप अपने हस्बैंड के साथ इंटरकोर्स हुए हैं तो उस टाइम पे एक्स ज़्यादा मात्रा में मौजूद था या वाई ज़्यादा मात्रा में मौजूद है। तो I hope यहाँ तक तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब मैं आगे बताती हूँ कि आपको कंसीव कैसे हो सकता है baby boy, तो चांसेस कब बन सकते हैं baby boy conceive होने के। तो चलो हम इस बात पे आगे बढ़ते हैं। अब इस मेथड से हम समझेंगे तो ये है बेबी गर्ल के फिफ्टी परसेंट स्पर्म जो कि बेबी गर्ल के लिए होते हैं और फिफ्टी परसेंट मेल के स्पर्म जो होते हैं वो बॉय के होते हैं, मतलब जिससे कि आपको बॉय कंसीव होता है। तो जो बेबी गर्ल स्पर्म होते हैं वो दिखने में कुछ इस तरह के होते हैं, इस आकार के होंगे। तो ये थोड़े हैवी होते हैं और इन ये बहुत स्लो स्लो जाते हैं एग के पास, बहुत स्लोली पहुंचेंगे क्योंकि ये हैवी होते हैं, तो इस वजह से ये थोड़ा स्लो पहुंचेंगे। लेकिन इनका एक पॉइंट ये रहता है कि ये पाँच दिन तक आपके अंदर जिंदा रहते हैं। अगर आपका ओव्यूलेशन होता है और एग इनको मिल जाता है तो ये एग को फर्टिलाइज कर लेंगे। तो अब यहीं पे अगर हम मेल स्पर्म की बात करें तो ये इस टाइप के होंगे। तो ऑब्वियसली इससे ये देखने में बहुत हल्का होगा, तो ये लाइट होगा, हल्का होगा और इसकी जो स्पीड रहती है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट होती है, बहुत इससे कहीं ज़्यादा फास्ट होती है स्पर्म की स्पीड। पर इनका एक माइनस पॉइंट ये है कि सिर्फ तीन दिन तक ही ज़िंदा रहते हैं। ठीक है, यहाँ तक का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो चुका होगा। तो यदि अगर पाँच दिन में आपका एग, जैसे कि आपका एग आया, तो अगर बेबी गर्ल का उस टाइम पे स्पर्म मौजूद होगा तो वो फर्टिलाइज करेगा एग को और गर्ल पैदा हो जाएगी। अगर मेल का स्पर्म उस टाइम पे होगा तो वो फर्टिलाइज करेगा और बॉय हो जाएगा। तो अब इसको समझते हैं। मान लीजिए आपको 30 तारीख को ओव्यूलेशन हुआ, ठीक है, 30 तारीख को आपका एग रिलीज हुआ एंड आपने अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन 25 तारीख को बनाया, तो इन दिनों में आपने अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन बनाया ही नहीं, तो आपके एज़ पर दी साइंस या एज़ पर दी जो यहाँ पे प्रोसेस चल रहा है उस हिसाब से अब तक मेल का जो स्पर्म है वो मर चुका होगा। तो आपके पास जिंदा स्पर्म कौन सा रहेगा जो फाइव डेज तक जिंदा रहेगा, वो गर्ल का स्पर्म हुआ। तो आपको लड़की होने के चांस यहाँ पे ज़्यादा बन जाते हैं कि अगर आपने सिर्फ 25 तारीख को अपने अपने हस्बैंड के साथ इंटरकोर्स हुए हैं एंड आपके पास एक उसके बाद इनमें से आपने किसी भी दिन रिलेशन नहीं बनाया, तो आपका जो एग है वो ये गर्ल स्पर्म जो है वो फर्टिलाइज कर देगा एंड आपको बेबी गर्ल होने के चांस हो जाएंगे। वहीं अगर आपने 25 को आप अपने पति के साथ इंटरकोर्स किया, उसके बाद 26 को कर लिया, 28 को कर लिया, तो जैसा मैंने बताया कि जो ये मेल का ये वाला स्पर्म होता है इसकी जो बनावट होती है वो बहुत हल्की होती है और ये कहीं ज़्यादा फास्ट होते हैं, बहुत तेज़ रफ्तार के होते हैं। तो जैसे ही एग की इनको पता चलता है कि एग आ गया है, एग इनको अट्रैक्ट करता है, तो सबसे पहले जो मेल का स्पर्म होगा, क्योंकि गर्ल के बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं तो वो धीरे धीरे स्लोली स्लोली चलेगा, लेकिन जो मेल का स्पर्म होता है जिससे लड़का बनता है वो स्पर्म बहुत फास्ट दौड़ेगा। तो यदि आपने छब्बीस में अट्ठाईस में मतलब एग रिलीज़ होने के दो या तीन दिन पहले तक रिलेशन बनाया होगा तो मेल स्पर्म जिंदा होगा और गर्ल के स्पर्म से पहले अंडे तक पहुंच के उसे फर्टिलाइज कर देगा, जिससे कि baby boy होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो ये सारा डिपेंड करता है कि आपने अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन कब बनाया और किस टाइम पे कौन सा स्पर्म उस टाइम पे मौजूद होगा, जिससे ये निर्धारित होता है कि लड़का होगा या फिर लड़की होगी। I hope guys इस कॉन्सेप्ट से आपको समझ में आ गया होगा।
I hope guys मैं आप लोगों के लिए ऐसी ऐसी नॉलेज लेके आ रही हूँ कि आपको आइडिया लगे, आपको इस बारे में नॉलेज मिले। जो कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं वो इन मेथड को अप्लाई करें एंड आप baby boy को conceive कर सकते हैं अगर आप इस तरह का मेथड फॉलो करते हैं। अगर आपको पता है कि आपका ओव्यूलेशन किस डे पे होगा, किस दिन आपका एग रिलीज होगा ओवरी से, और आप कैलकुलेट कर सकते हैं, मैंने वीडियो भी बनाई हुई है, आप देख सकते हैं कि आप अपना ओव्यूलेशन कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यदि आपको वो याद है तो आप दो या तीन दिन पहले अपने हस्बैंड के साथ इंटरकोर्स कर सकते हैं, जिससे कि मेल स्पर्म की जो संख्या वो बढ़ी रहे और जो फुर्तीला <laughs> स्पर्म होगा वो जाके आपको फर्टिलाइज करेगा एंड आपको baby boy होने का चांस बढ़ जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं नई नई तरीके की बातें आप लोगों के लिए लेके आऊँगी जो कि आपको समझने में भी आसान होगी, मुझे समझाने में आसान होगी और आप लोगों का भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो मेरी वीडियोस देख के। तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को आप शेयर करें ताकि जिन किसी को भी ये इच्छा है तो वो ऐसा कर सकें। अब बाकी देखिए, किस्मत से कोई लड़ नहीं सकता है, किस्मत तो मैं भी नहीं जीत सकती उससे तो, लेकिन हम ट्राई कर सकते हैं, ट्राई करने में क्या जाता है। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड कमेंट ज़रूर करना कि आपको प्रेगनेंसी का कौन सा वीक चल रहा है या कौन सा महीना चल रहा है। मुझे चल रहा है आज सिक्स वीक टू डेज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.